हेलो, हाय, वेलकम, नमस्ते। मैं हूँ सुचित्रा और स्वागत है आपका मेरे चैनल Suchita's Explanation में। तो शुरू करते हैं हमारा आज का ड्रामा द dr.cutie का एपिसोड नंबर 18। एपिसोड 18 की स्टार्टिंग होती है एपिसोड 17 के एंडिंग सीन पे, जहाँ पे हमें पता चलता है कि महाराज यानी जनरल जी खुद को बहुत ही ज़्यादा काम में उलझा दिए होते हैं डॉक्टर तियान को जाने, डॉक्टर तियान के जाने के बाद, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं डॉक्टर तियान के जाने की वजह से। जहाँ पे इनके पर्सनल बॉडीगार्ड आते हैं और कहते हैं कि महाराज आपने कई दिनों से आराम नहीं किया, लगातार काम करते जा रहे हो, तो आप थोड़ा सा आराम कर लीजिए, लीजिए थोड़ा चाय पी लीजिए, पानी पी लीजिए, कुछ खा पी लीजिए ताकि आपका हेल्थ सही रहे, आप अपना टेक केयर कीजिए, अपना ध्यान रखिए। यहाँ पे महाराज जो होते हैं वो कहते हैं डॉक्टर तियान का क्या हुआ, तो जो उनके पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं वो कहते हैं कि महाराज मैंने उसके लिए सोचा है कि क्यों ना मैं उसे आर्मी में डॉक्टर के तौर पे भेज दूँ, जहाँ पे वो आर्मी का ख्याल रखेगा, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा डॉक्टर है, स्किल्ड डॉक्टर है। जहाँ पे महाराज कहते हैं बिल्कुल नहीं, अगर वो वहाँ पे जाएगा तो वो कभी भी यहाँ पे आ सकता है और मैं दोबारा से उसका चेहरा नहीं देखना चाहता, इसीलिए उसे कहीं बाहर भेज दो, उसे एक काम करो फील्ड में भेज दो ताकि मैं उसे दोबारा ना देख पाऊँ, क्योंकि मैं उसकी शक्ल दोबारा नहीं देखना चाहता। यहाँ पे जो उनके पर्सनल बॉडीगार्ड कहते हैं कि महाराज पर फील्ड में भेजना तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होगा, क्योंकि उसने पता नहीं कभी फील्ड में काम किया है नहीं, उसके लिए सही होगा या नहीं होगा। महाराज कहते हैं तुम उसकी चिंता मत करो, बस उसे यहाँ से भेज दो। उसके बाद से हम डॉक्टर सीफू को देखते हैं जो कि वहाँ पे आते हैं महाराज से मिलने के लिए और उनसे कुछ बातें होती हैं। कट होता है आगे की सीन में हम राजकुमारी निंगर को देखते हैं जो कि महारानी जी के पास होती हैं और उनके लिए स्वादिष्ट केक बना के लाई होती हैं। राजकुमारी निंगर कहती है कि तुम मेरे पास रहती हो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, वरना मुझे लोनली सा फील होता है। पता नहीं क्यों मेरा बेटा यानी कि जनरल जी पता नहीं क्यों वो हमेशा मुझसे दूर दूर रहता है। मैं चाहती हूँ वो भी मेरे पास रहे, लेकिन हमेशा वो मुझसे बात करने से पता नहीं जाने क्यों कतराता है। तभी वहाँ पे जनरल जी की एंट्री होती है, वो अपने माँ को प्रणाम करते हैं। तो माँ कहती है कि बेटा, तो यहाँ पे निंगर कहती है कि, अम, आप शायद कुछ दिनों से बहुत ही ज़्यादा बिजी हैं क्योंकि आप बहुत ही ज़्यादा सुस्त लग रहे हैं, मुझे लगता है आप बीमार हैं, आप अपना ख्याल रखा कीजिए, मुझे पता है आपके ऊपर बहुत ही ज़्यादा भार है, आप बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, लेकिन आपको भी अप-, आपको अपनी भी टेक केयर करनी चाहिए। तो यहाँ पे जनरल जी आराम से बैठते हैं तो उनकी माँ कहती है कि देखो उस निंगर को तुम्हारी कितनी चिंता है, और सुनो ना मुझे एक बात कहनी है, दरअसल मुझे ना एक पोता चाहिए, तो क्यों ना तुम जल्दी से निंगर से शादी कर लो और मुझे एक छोटा सा पोता दे दो, क्योंकि मुझे अपने पोते खिलाने की बहुत ही ज़्यादा चाह है, ऐसा ना हो कि मैं पोता खिलाए बिना ही मर जाऊँ। तो जो जनरल जी होते हैं कहते हैं ठीक है मैम, मैं समझ रहा हूँ आपकी बातों को। आगे हम डॉक्टर तियान को देखते हैं जो कि चक्के वाली गाड़ी पे बहुत ही सारी लकड़ियों को काट कर ला रहे होते हैं। तो यहाँ पे उनके जो सात डॉक्टर होते हैं, डॉक्टर सीफू, वो भी वहीं पे होते हैं और कहते हैं डॉक्टर तियान मुझे समझ नहीं आ रहा है, ऐसा इस बार तुमने क्या कर दिया कि जनरल जी तुमसे इतना ज़्यादा गुस्सा हो गया, उन्होंने तुम्हें यहाँ पे भेज दिया। तो जो डॉक्टर तियान होते हैं वो कहते हैं कि जनरल जी बहुत ही ज़्यादा मूडी है, उनका मूड घंटों घंटों में चेंज होता है, कभी तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं और कभी-कभी पता नहीं क्यों ना जाने क्यों अचानक से गुस्सा हो जाते हैं और मुझे ऐसी सज़ा दे देते हैं। वो बहुत ही ज़्यादा मूडी है, छोड़ो ना खैर उनके बारे में मुझे बात ही नहीं करनी है। पता है कि आज के बाद से मैं जनरल जी के कैसर में कभी जाना ही नहीं चाहूँगा, मैं यहीं पर रहूँगा, बहुत ही ज़्यादा मेहनत करूँगा, बहुत ही ज़्यादा पैसे कमाऊँगा और जनरल जी के कैसर में कभी भी वापस नहीं जाऊँगा। और यहाँ पर हम देखते हैं कि जो डॉक्टर तियान होती है वो बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर रही होती है काटी हुई लकड़ियों का बंडल लेकर रख रही होती है और मन ही मन में सोच रही होती है कि मुझे कोई और भी कोई और तरीका निकालना होगा ताकि मैं अपने माता पिता के कातिलों के बारे में पता लगा सकूँ और अपना बदला ले सकूँ। डॉक्टर तियान के मन में यही सब चल रहा होता है, यही सब सोचते सोचते अपना काम कर रही होती है क्योंकि लड़की लकड़ियों का भार बहुत ही ज़्यादा होता है। डॉक्टर तियान यहाँ पे मूर्छित हो जाती है, बेहोश हो जाती है। यहाँ पे डॉक्टर सिफू आते हैं और डॉक्टर तियान को लेकर जाते हैं। अगले सीन में हम जनरल जी के छोटे भाई को देखते हैं जो कि अपने पर्सनल बॉडीगार्ड से बात करते हैं और कहते हैं, मैंने सुना है जनरल जी के साइड से डॉक्टर तियान को निकाल दिया गया हर्बल मेडिकल, हर्बल मेडिसिन बनाने के लिए फ़ील्ड में। और तो उनका पर्सनल बॉडीगार्ड कहता है हाँ मैंने पत, मैं पता लगा रहा हूँ कि आखिर ऐसा क्यों हुआ है। तो यहाँ पे उनके छोटे भाई कहते हैं, ठीक है, एक काम करो,
किसी को भेज दो जो इस बारे में पता लगाए और जाके जनरल जी और डॉक्टर तियान पे नज़रें रखो। और फिर जब उनके पर्सनल बॉडीगार्ड चले जाते हैं तो उनके छोटे भाई कहते हैं कहते हैं कि डॉक्टर तियान तुम चिंता मत करो, मैं बहुत जल्दी तुम्हें वापस लेकर आ जाऊँगा।
आगे हम देखते हैं कि जो डॉक्टर तियान होते हैं वो बेहोश होते हैं, उन्हें होश में, वो होश में नहीं होते हैं। जैसे उन्हें होश आता है वो देखते हैं कि उनके जो डॉक्टर यानी डॉक्टर सिफू होते हैं वो अपने चेहरे पे एक मास्क लगाए होते हैं, जिसे देखकर डॉक्टर तियान डर जाते हैं और कहते हैं कि ये आपने क्या किया है, आपने तो मुझे डरा ही दिया था। तो यहाँ पे जो उनके डॉक्टर सिफू होते हैं वो कहते हैं कि देखो आज मैं पूरे दिन बहुत ही ज़्यादा थक गया था, इसीलिए मैं आराम करने लगा और मैंने ये देखा कि ये मास्क तुमने दो दिन पहले ही बना लिया, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इसे ट्राई कर लूँ। और मैं सच बता रहा हूँ ये मास्क बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और कंफर्टेबल है। तो मेरी मानो तो हम एक काम करते हैं, हम ऐसी ढेर सारी मास्क यानी दवाइयाँ बना लेते हैं और ले चल के शहर में बेच देंगे, जिससे हम ढेर सारे पैसे कमाएंगे,
जिससे हम ढेर सारे पैसे कमाने वाले हैं। तो डॉक्टर तियान कहता है कि आपको पैसे कमाने के बारे में सोच रहा है और मैं तो सोच रहा हूँ मैं जनरल जी के कैसल में वापस कैसे जाऊँगा। तो यहाँ पे जो डॉक्टर सीफू होते हैं वो कहते हैं देखो तुम ये बात भूल जाओ, क्योंकि तुम वापस से जनरल जी के कैसल में कभी नहीं जा सकते।
क्योंकि सोचो जब से तुम यहाँ पे आए हो तुम्हें अब तक जनरल जी के बारे में कोई छोटी मोटी खबर भी नहीं मिली है, तो तुम खुद ही सोचो तुम जनरल जी के कैसल में वापस कैसे जा सकते हो। तो हमारे पास इस समय अभी एक ही तरीका है कि हमें खूब सारे पैसे कमाने चाहिए। तो इस बात पे जो डॉक्टर तियान होती है वो भी राज़ी होती है और कहती है हाँ आप कह तो सही रहे हो। और फिर उसे अपनी एक सीक्रेट रेसिपी देती है, कहती है यही वो रेसिपी है दवाई बनाने की। यहाँ पे जब डॉक्टर सिफू वो रेसिपी पढ़ता है तो कहता है ये तो फ्लैशिंग रेसिपी है और ये तुम्हारे पास कैसे आई, ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेसिपी है, अब तक मुझे भी नहीं मिली। तो यहाँ पे डॉक्टर तियान जो होते हैं वो बताते हैं कि दरअसल बात यह है मेरे बड़े भाई यानी मेरे ख़ानदान में एक मेरे बड़े भाई थे, उन्होंने मुझे ये रेसिपी बनाना सिखाया था। और हम देख पाते हैं कि जो डॉक्टर तियान होती है वो सोच रही होती है कैसे उसके पिताजी ये रेसिपी बनाते थे और वहाँ पे डॉक्टर तियान बैठ के ये सारी चीज़ें देखा करती थी। उनके पिताजी बताया करते थे कि ये मेडिसिन जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है स्किन के लिए और यही दवाई तुम्हारी मॉम भी यूज़ करती हैं, यही पेस्ट। तो उस पर जो डॉक्टर तियान होती है बचपन वाली वो कहती है कि मैं भी यही वाली दवाई यूज़ करूँगी अपने चेहरे के लिए और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगूंगी, बिल्कुल माँ की तरह। तो यहाँ पे उनके पिताजी कहते हैं हाँ बिल्कुल। और फिर प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे डॉक्टर सिफू कहते हैं कि तुमने अभी तक मुझे कभी नहीं बताया कि तुम्हारा कोई बड़ा भाई भी है और तुम आज मुझे बता रहे हो कि तुम्हारा कोई बड़ा भाई भी है। तो कहते हैं हाँ ये कोई इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है, चलिए हम लोग दवाई बनाते हैं।
जनरल जी को दिखाया जाता है जो कि बहुत ही ज़्यादा काम कर रहे होते हैं, जो काम इंपॉर्टेंट नहीं होता उस काम को भी ख़त्म कर रहे होते हैं, मतलब करने में काम में एकदम अपने आप को झोंक दिए होते हैं। जहाँ पे उनके पर्सनल बॉडीगार्ड आते हैं और कहते हैं माय लॉर्ड अभी बहुत ही ज़्यादा रात हो चुकी है और आप बहुत समय से काम कर रहे हैं, बिना सोए बिना कुछ खाए पिए, तो आपको थोड़ा सा आराम कर लेना चाहिए। आपको अपने आप को आराम देना चाहिए ताकि आप फिट रहें और अपना केयर करना चाहिए। तो यहाँ पे जनरल जी बोलते हैं कि देखो मुझे आराम करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, बहुत सारे काम है, मुझे सारे काम निपटाने हैं। अगर मुझे पता है तुम बहुत ही ज़्यादा थक गए हो तो एक काम करो, तुम जाके आराम कर लो। यहाँ पे जो जनरल जी के पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं वो कहते हैं कि मुझे आपको कुछ बताना है। महाराज बात दरअसल ऐसी है कि जब से आपने डॉक्टर तियान को फील्ड में भेजा है तब से आप बहुत ही ज़्यादा परेशान रह रहे हैं। मुझे नहीं पता कि डॉक्टर तियान ने आपसे क्या कहा है, क्या क्या चीज़ आपको बुरी लगी है जिसकी वजह से आपने उसे अपने आप से दूर कर दिया, लेकिन मुझे इतना अच्छे से पता है कि आप उसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा परेशान रहने लगे हैं। और वो वो एक ऐसा डॉक्टर था जो कि आपकी इंसोमिया का इलाज कर सकता था, जिसकी वजह से आप आराम से सोते थे और उसके ना रहने की वजह से आपकी इंसोमिया की बीमारी और भी ज़्यादा बढ़ गई है। तो मेरे ख्याल में आपको डॉक्टर तियान को माफ़ कर देना चाहिए और वापस अपने पास बुला लेना चाहिए, जिससे कि आपकी बीमारी भी ठीक हो जाए। आपको अपना ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत है। तो यहाँ पे जो जनरल जी होते हैं कहते हैं उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, जो कुछ भी है सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो इस पर उनके पर्सनल बॉडीगार्ड कहते हैं महाराज आज एक बात बतानी है। दरअसल आज सुबह क्या हुआ, फील्ड में काम करते हुए डॉक्टर तियान वहाँ पे बेहोश हो गया था, क्योंकि आपको पता है डॉक्टर तियान बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली मतलब ताकतवर नहीं है। आपने देखा था एक बार फील्ड में, एक बार फील्ड में भाला चलाते हुए भी वो बेहोश हो गया था। वो अदर लोगों से बहुत वीक है, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है, इतना ज़्यादा शक्तिशाली नहीं है। तो इस पर जो जनरल जी होते हैं बहुत ज़्यादा परेशान होने लगते हैं, कहते हैं क्या हुआ, वो ठीक तो है ना? तो वो बोलते हैं कि हाँ अभी तो फ़िलहाल तो ठीक है, डॉक्टर ने मुझे बताया कि वो ठीक है, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा वीक है और वो सिर्फ हमारे कैसर में ही काम किया हुआ है, वो कहीं फील्ड में काम नहीं किया है। तो मुझे लगता है आपने गलत किया उसे फील्ड से बाहर भेज के, उसको उससे इस सबसे बहुत ही ज़्यादा परेशानी हो रही होगी। आगे हमें मार्केट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे हम मिलते हैं मिस्टर चैंग से। मिस्टर चैंग जाते हैं एक नकाबपोश इंसान से मिलते हैं और वो उनसे कहते हैं कि अंकल आप कैसे हैं। तो नकाबपोश इंसान जो होता है वो उनसे कहता है कि अंकल मुझे जनरल जी के कैसर के बारे में कुछ ऐसी बातें बताइए जिससे कि मैं उनके ऊपर वार करने के लिए पूरी तरीके से तैयारी कर सकूं और मुझे इसका अच्छा फल मिले। तो यहाँ पे मिस्टर चैंग बताते हैं कि उनके कैसर में आजकल बिल्कुल कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है, क्योंकि अभी हाल ही में उन्होंने मिस्टर सुन से पंगा ले लिया है। मिस्टर सुन से उनका बहुत ही बड़ा पंगा हो गया है और डॉक्टर तियान को उन्होंने खुद से बहुत ही ज़्यादा दूर कर दिया है, फील्ड में वर्क करने के लिए भेज दिया है। तो यहाँ पे वो जो नकाबपोश इंसान होता है वो कहता है अंकल ये तो बहुत ही अच्छी बात है, तो मैं सो मैं सोच रहा हूँ कि मिस्टर सुन को अब हमारी ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी, मैं सोच रहा हूँ क्यों ना मैं मिस्टर सुन से हाथ मिला लूँ। तो इस पर जो उनके अंकल होते हैं कहते हैं लेकिन वो तुम्हारे पास मदद के लिए कैसे आएंगे, कैसे तुम उनसे हाथ मिलाओगे। तो इस पर जो उनका नकाबपोश इंसान होता है वो बताता है कि मैं सोच रहा हूँ क्यों ना मिस्टर सुन को मैं एक अच्छा सा गिफ्ट भेज दूँ। तो वो बोलते हैं कि हाँ गिफ्ट, तोहफ़ा, कौन सा तोहफ़ा? तो वो बोलते हैं कि तोहफ़े में उनको मैं डॉक्टर तियान को दे देता हूँ, कैसा रहेगा? तो इस पर जो मिस्टर चैंग होते हैं वो कहते हैं ये तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि उनकी दुश्मनी बहुत समय से चली है डॉक्टर तियान से, तो तुम उन्हें भेज सकते हो।
आगे हम देखते हैं जनरल जी को। जनरल जी सोए होते हैं और उन्हें नींद में सपने आ रहे होते हैं, जहाँ पे हम देखते हैं कि जनरल जी अपने बचपन के दोस्त के साथ
खेल रहे होते हैं, ज़ोर ज़ोर करके उसके पीछे भाग रहे होते हैं। तभी हम देखते हैं अचानक से वो छोटी सी लड़की बड़ी हो जाती है और जनरल जी उस लड़की का पीछा कर रहे होते हैं। पीछा करते करते हम देखते हैं जैसे ही जनरल जी उसके कंधे पे हाथ रखते हैं और उसका फेस देख फेस देखते हैं तो वो चौंक जाते हैं, क्योंकि वो तो डॉक्टर तियान होती है और डॉक्टर तियान का नाम लेके चौंक के उड़ जाते हैं। और जैसे ही जनरल जी की नींद खुलती है वो पाते हैं अपने साथ में निंगर को। निंगर वहीं पे होती है और वो जनरल जी की टेक केयर कर रही होती है। वो कहती है कि मैं आपके लिए यहाँ पे इसलिए आई हूँ क्योंकि मैंने सुना था कि जन डॉक्टर तियान जो है आपकी सेवा किया करती थी, आपको सर्व किया करती थी, जिसके बाद से आपको अच्छी नींद आती थी, इसीलिए मैं आपके पास आ गई ताकि आपको अच्छा नींद आए, आपको सर्व कर सकूँ और आपको अच्छा लगे। तो इस पर जनरल जी कहते हैं तुम्हें मुझसे पूछे बिना मेरे कमरे में आने की इजाज़त कैसे हुई, हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी मेरे कमरे में आने की, तो फिर तुम अभी इस मेरे कमरे से निकल जाओ और वापस से कभी मुझसे पूछे बगैर मेरे कमरे के अंदर मत आना, गेट आउट। कि निंगर के निंगर के जाने के बाद हम देखते हैं कि जो जनरल जी होते हैं वो डॉक्टर तियान का पंखा उठाते हैं और डॉक्टर तियान को याद करने लगते हैं कि कैसे डॉक्टर तियान हर समय जनरल जी के आसपास रहा करता था और जनरल जी को पंखे डुलाया करता था और उसके बाद अजीब अजीब सी बातें करके जनरल जी के चेहरे पे मुस्कान लाया करता था। ये सारी बातें जनरल जी को बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है, उनके चेहरे पे छोटी सी मुस्कान आती है और फिर वो सो जाते हैं। आगे की आगे की सीन में हम निंगर को देखते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होती है अपने रूम में और अपने चेहरे पे दवाई ववाई लगाती है, टहलती है, बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होती है कि आखिर मैं क्या करूँ। तभी उनका भाई आता है और वो कहता है क्या हुआ बहन, कैसी हो तुम, ठीक तो हो ना, मैंने तुम्हें जो उपाय बताया था तुमने वो किया ना, मैंने कहा था ना कि तुम जन, तुम्हें जनरल जी के आसपास रहना है ताकि तुम्हें तुम्हारी आदत लग जाए जनरल जी को और जनरल जी को फंसाने की पूरी की पूरी कोशिश करनी है, उसके बाद से ही तो तुम दोनों की शादी होगी ना और तुम्हारे बच्चे होंगे, फिर हम इनके परिवार को बर्बाद कर देंगे। जो कुछ भी होता है वो उनसे बातें करता है कि तुम्हें ये सब करना है। तो वहाँ पर जो निंगर होती है वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करती है, कहती है नहीं बिल्कुल नहीं, मैं ऐसा कभी नहीं करूँगी। उनके भाई कहते हैं अच्छा क्या हुआ बताओ तो। तो वो बताती है कि तुम्हें पता है कल रात क्या हुआ, कल रात मैं जनरल जी के पास गई थी उनकी केयर करने के लिए, लेकिन आधी रात को जनरल जी डॉक्टर तियान डॉक्टर तियान करने लगे, उन्होंने मुझे उन्होंने मुझे डॉक्टर तियान समझा। तो यहाँ पे जन, जो वो उनके भाई होते हैं वो कहते हैं नहीं ऐसा कैसे हो सकता है, तुम पागल हो क्या। तो वो कहते हैं हाँ, वो आधी रात को मुझे डॉक्टर तियान के नाम से पुकार रहे थे, डॉक्टर तियान का नाम लेकर अचानक से उड़ गए और मुझे डांट के कमरे से बाहर भगा दिया। तो यहाँ पर उनका भाई कहता है ठीक है तुम चिंता मत करो, डॉक्टर तियान जबकि यहाँ से चला गया है तो मैं जल्दी ही उसका व्यवस्था कर देने वाला हूँ, क्योंकि अब तो जनरल जी से कुछ लेना देना उसका है नहीं, तो जल्दी हम लोग उससे छुटकारा पा लेंगे। यहीं पे हम देखते हैं कि जो रूई होती है यानी उन, उन, इनकी नौकरानी होती है वो डॉक्टर तियान को कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत पसंद किया करती थी। तो वो आती है कमरे के बाहर और इन लोगों की बातें चुपके सुनने लगती है कि आखिर ये लोग डॉक्टर तियान को कैसे नुकसान पहुंचाने वाले हैं। सीन यहाँ से कट होता है। आगे में हम देखते हैं कि जनरल जी के कपड़े पहना रहे होते हैं उनके पर्सनल बॉडीगार्ड और जनरल जी कपड़े पहन रहे होते हैं तभी उन्हें छींक आ जाती है।
छींक को सुन के जो उनके पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं वो कहते हैं आपको छींक आ गई, इसका मतलब आपको सर्दी होने वाली है, तो क्या मैं एक काम करता हूँ, मैं डॉक्टर तियान को बुला लेता हूँ। तो जनरल जी कहते हैं नहीं नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं ठीक हूँ, सिर्फ छींक ही तो आई है। तो उनके पर्सनल बॉडीगार्ड कहते हैं कि मैंने कहीं सुना है कि अगर आपको छींक आ रही है इसका मतलब जल्दी आपको सर्दी होने वाली है, आप बीमार पड़ने वाले हैं, तो मैं एक काम करता हूँ, ठीक है, मैं डॉक्टर तियान को बुला लेता हूँ। तो जनरल जी कहते हैं नहीं, इसके लिए डॉक्टर तियान को बुलाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहाने ना करो, मैं डॉक्टर तियान को नहीं बुलाने वाला हूँ। तो आगे हम देखते हैं डॉक्टर तियान और डॉक्टर सीफू को, जो कि दोनों लोग मिलकर मेडिसिन बनाते हैं, उसको तैयार करते हैं और मेडिसिन तैयार करने के बाद ये लोग बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और डॉक्टर सीफू पे डॉक्टर तियान मेडिसिन ट्राई करती है, जहाँ पे डॉक्टर सीफू पहले बहुत ही ज़ोर से चिल्लाने लगते हैं, कहते हैं ओ माय गॉड, मैं इसे सहन भी नहीं कर पा रहा हूँ, और डॉक्टर तियान डर जाती है। उसके बाद से लेटने के बाद कहते हैं डॉक्टर सीफू ये बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है, आरामदायक है, बहुत ही बढ़िया है। और मुँह धुलने के बाद कहते हैं मुझे बहुत ही ज़्यादा फ्रेश महसूस हो रहा है, मैं बहुत ही ज़्यादा खुश लग रहा हूँ अंदर से। अगले दिन का सीन देखते हैं जहाँ पे हम देखते हैं कि डॉक्टर तियान जो होती है दवाई वाई बनाकर और निकल जाती है मार्केट में बेचने के लिए। आगे हमें मार्केट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं कि जो डॉक्टर तियान होती है वो दवाइयाँ लेकर आती है और बेच रही होती है, पर उससे वो दवाइयाँ कोई भी ख़रीद नहीं रहा होता है। और यहाँ पे हम देखते हैं कि जो डॉक्टर तियान होती है जनरल जी का दिया हुआ वही गोल्ड का त्रिकोण नुमा जो भी होता है उसको देखती है और फिर याद करती है, कहती है कि मैं आखिर में जनरल जी को याद भी क्यों कर रही हूँ, वैसे भी जनरल जी तो मुझे याद ही नहीं करते, जब उन्हें मेरी फ़िक्र नहीं है तो मुझे उनकी इतनी फ़िक्र क्यों है। और फिर से अपनी दवाइयाँ बेचने लगती है, पर आज उसकी कोई भी बिक्री नहीं होती है, मतलब उसकी दवाई नहीं बिकती है। और वो बार बार जनरल जी के बारे में ही सोच रही होती है कि जनरल जी कहीं बीमार तो नहीं है, जनरल जी ठीक तो होंगे ना, उससे अच्छे से नींद तो आ रही होगी ना। वो अपनी दवाइयाँ बेचती है पर कुछ नहीं बिकता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि जो डॉक्टर तियान होती है वो एक पिलो बना रही होती है जनरल जी के लिए, बहुत ही मेहनत करती है और अपने हाथों से सिल के एक पिलो बनाती है मेडिसिन्स वगैरह डाल के। उसके बाद से बैठे बैठे सोचती है वैसे भी मैं तो जनरल जी के कैसा में वापस जाने वाला नहीं हूँ, जाने वाली नहीं हूँ, तो फिर ये मैं ये तकिया मैंने सिला ही क्यों, ये किसी काम का नहीं है। तभी उसके दरवाजे पे दस्तक होती है और वो जाकर दरवाज़ा खोलती है। दरवाज़ा खोलती है तो हम देख पाते हैं जनरल जी के जनरल जी के पर्सनल बॉडीगार्ड यानी कि मिस्टर सेन को। हम देखते हैं कि मिस्टर सेन की आंखें बिल्कुल काली पड़ गई होती है, मतलब उनकी आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स हो गए होते हैं, उनकी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई होती है। तो डॉक्टर तियान उन्हें लेके जाती है, बैठाती है, कहती है ग्रैंडपा सेन आखिर आपके साथ ऐसा क्या हुआ, आपको आपको आप बीमार क्यों हैं, आपको नींद नहीं आती क्या, क्या हुआ है? तो वो बताते हैं कि मुझे नहीं, सब जनरल जी की प्रॉब्लम है, तुम्हें पता है जब से तुम कैसा छोड़ के गए हो जनरल जी दिन रात बस काम ही काम करते रह रहे हैं, मुझे पता नहीं मैं क्या करूँ बाबा, जनरल जी के काम करने के वजह से हम सबको पूरी रात जागना पड़ता है, ऐसा ना हो कि एक दिन जल्दी ही मैं बूढ़ा होने से पहले ही मर जाऊँ और तुम दोबारा मुझे कभी देख भी ना पाओ। तुम बताओ ना डॉक्टर तियान आखिर तुमने ऐसा क्या किया है तो जो जनरल जी ने तुम्हें कैसर से निकाल दिया, मैं उनके पैर पकड़ लूँगा, मैं उनके पैर पे सर पटक दूंगा, मैं तुम्हें वापस अपने कैसर में लेके आऊँगा, मतलब जनरल जी के कैसर में वापस लेके आऊँगा, प्लीज़ मुझे बताओ क्या गलती हुई है तुमसे। डॉक्टर तियान कहती है कि मुझे भी नहीं पता ग्रैंडपा कि आखिर मैंने ऐसी क्या गलती की, पता नहीं क्यों जनरल जी ऐसे मुझे वहाँ से निकाल दिए, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि जनरल जी इतना गुस्सा क्यों हो गए थे।
तो यहाँ पे जो डॉक्टर तियान होती है वो उन्हें वही तकिया देती है जो कि उसने बनाया होता है और कहती है कि इसे लीजिए और ये जनरल जी को दे दीजिएगा। और हाँ, जनरल जी को मत बताइएगा कि ये सब मैंने दिया है, क्योंकि अगर उन्हें पता चलेगा कि ये तकिया मैंने दिया है तो जनरल जी उसे अपने पास बिल्कुल भी नहीं रखेंगे। आगे सीन में हम देखते हैं कि जो ग्रैंडपा सेन होते हैं वो वो तकिया लेके जनरल जी के पास जाते हैं, उन्हें दे देते हैं, कहते हैं ये तकिया आपके लिए डॉक्टर तियान ने बुना है और उसने एक बात कही है। तो जनरल जी कहते हैं हाँ बताओ क्या कहा है उसने। तो उसने कहा है कि इसमें बहुत ही सारी दवाइयाँ हैं जो आपको सोने में मदद करेंगी, आपकी नींद अच्छी होगी। और उसने ये भी कहा कि मैं आपको ना बताऊँ कि ये तकिया उसने आपको दिया है, क्योंकि उसने कहा कि अगर मैं आपको ऐसा कहूँगा तो आप ये तकिया नहीं रखेंगे और नाराज़ हो जाएंगे, तकिया वापस करवा देंगे। तो जनरल जी कहते हैं अच्छा बताओ डॉक्टर तियान कैसी है, कैसा है। तो जनरल जी, तो जो उनके पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं वो कहते हैं डॉक्टर तियान की हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं है, जैसा कि आपको पता है पहले दिन काम करते करते वो बेहोश हो गया था, उसे अब बहुत ज़्यादा बीमारियाँ लग गई हैं, बेचारा गरीब लड़का, गरीबी में आटा गीला। <laughs> वो कहते हैं कि आपको पता है वो दर दर की ठोकरें खा रहा है कुछ पैसे कमाने के लिए, वो बहुत ही ज़्यादा परेशान है, वो बहुत ही ज़्यादा बीमारियों से जूझ रहा है, कहीं ऐसा ना हो बेचारा गरीब लड़का मर जाए ऐसे भूखे पेट, वो अपने पेट भरने के लिए पैसे कमाने की कोशिश कर रहा है पर कुछ कर नहीं पा रहा है। बेचारे गरीब लड़के का आखिर दुनिया में है कौन जो उसे देखेगा, वो जल्दी ही बेचारा मर जाएगा। यहाँ पे डॉक्टर जनरल जी की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही होती है ये सब सुन के, और वो कहते हैं ठीक है एक काम करो, हम लोग कल चलते हैं उसको देखने के लिए। सीन यहाँ से कट होता है। आगे की सीन में हम डॉक्टर तियान को देखते हैं जो कि मार्केट में होती है और अपनी दवाइयाँ बेच रही होती है। वैसे तो पहले तो बेचने में थोड़ी सी असफल होती है, लेकिन डॉक्टर सीफू और डॉक्टर तियान दोनों मिलके इस चीज़ में कामयाब होते हैं। दूर खड़े ये जनरल जी और उनके पर्सनल बॉडीगार्ड देख रहे होते हैं, देख के बहुत ही ज़्यादा चौंक जाते हैं जनरल जी कि यहाँ पे भी डॉक्टर तियान पैसे छाप रही है, मतलब बहुत सारे पैसे कमा रही है। और फिर अपने पर्सनल बॉडीगार्ड की तरफ देखते हैं, कहते हैं कि तुमने ये क्या कहा था, और देखो यहाँ पे भी वो पैसे कमा रही है, वो भी मुझसे ज़्यादा इतने सारे पैसे कमा रही है। तो यहाँ पे उनके पर्सनल बॉडीगार्ड कहते हैं महाराज मेरी गलती नहीं है, दरअसल मैंने यही सुना था कि डॉक्टर तियान बहुत ही ज़्यादा बीमार है और वो बहुत ही ज़्यादा बुरे ज़िंदगी से गुजर रही है। तो यहाँ पे जनरल जी कहते हैं कि ठीक है, देखो जिस तरीके से तुमने मुझसे कहा कि डॉक्टर तियान बहुत ही ज़्यादा बदतर ज़िंदगी बिता रही है, तुम कैसर वापस चलो और मैं तुम्हारी ज़िंदगी बदतर बना दूंगा। यहाँ पे जो उनके पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं वो अपने दांतों तले उंगलियां दबा लेते हैं, कहते हैं अरे भाई मैं तो जन डॉक्टर तियान को कैसर वापस ले जाने आया था, यहाँ तो मेरे ही लंके लग गए। उसके बाद से हम देखते हैं कि पैसा कमाने के बाद डॉक्टर तियान और डॉक्टर सीफू दोनों लोग बंटवारा करने लगते हैं, जहाँ पे हम देखते हैं एक बड़ा सा हिस्सा डॉक्टर तियान के डॉक्टर सीफू ले लेते हैं और डॉक्टर तियान को छोटा सा हिस्सा देते हैं। तो यहाँ पे डॉक्टर तियान को बुरा लगता है, कहता है बिल्कुल ऐसे नहीं, हमें ऐसे नहीं करना चाहिए, हमें फिफ्टी फिफ्टी करना चाहिए। तो वो जो होते हैं उनके डॉक्टर सीफू वो कहते हैं नहीं ऐसा कैसे हो सकता है, मैं तुम्हारा सीनियर हूँ, मैं तुम्हारा मास्टर हूँ, तो मैं ज़्यादा प्रॉफिट लूँगा ना। तो डॉक्टर तियान कहती है ठीक है, देखिए ये रेसिपी मेरे फैमिली वालों की है, तो एक काम करते हैं तीन हिस्सा करते हैं पैसे का, एक हिस्सा आप लोग, एक मैं लूँगी और एक मैं मेरी फैमिली वालों को जाएगा। यहाँ पे डॉक्टर सीफू को समझ आ जाता है कि यहाँ पे तो मेरे हाथ में बहुत ही कम लगने वाला है, तो कहते हैं ठीक है एक काम करते हैं, तुम्हारे पहले वाला ही आइडिया अपनाते हैं, दोनों फिफ्टी फिफ्टी लेते हैं। फिर दोनों का फिफ्टी फिफ्टी करने के बाद जन जो डॉक्टर सीफू होते हैं वो डॉक्टर तियान से पूछते हैं कि एक बात बताओ, तुम जनरल जी को तुम, जनरल जी ने तुम्हें कैसर से निकाल दिया तो क्या तुम्हें इस बात पे बुरा नहीं लगा? तो डॉक्टर तियान जो होती है वो कहते हैं मुझे बुरा क्यों लगेगा, दरअसल बात ये है। और हम देखते हैं कि पीछे से खड़े खड़े जनरल जी ये सारी बातें सुन रहे होते हैं। देखते हैं कि डॉक्टर तियान कहती है कि दरअसल बात यह है कि मैंने डॉक्टर मैंने जनरल जी को अपना भाई मान लिया था, अपना अच्छा दोस्त मान लिया था और मैं भूल गया था कि वो एक जनरल है और मैं बस एक मामूली सा डॉक्टर हूँ। मैंने उन्हें बहुत अच्छा दोस्त माना और उन्होंने ये सिला दिया। तो यहाँ पे जनरल जी को बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है कि ये सब कैसे कह सकता है, क्योंकि मैंने भी तो उसे अपना दोस्त मांगा था अच्छा और उसके लिए इतना सब कुछ किया।
फिर जनरल जी अपने पर्सनल बॉडीगार्ड से कहते हैं देखो आज के बाद से मुझे डॉक्टर तियान के बारे में कोई भी खबर नहीं सुननी है, तो कोई भी बात आके मुझे मत बताना। आगे की सीन में हम डॉक्टर सीफू को देखते हैं जो कि अपनी जो दवाई बनाए होते हैं, मेडिसिन बनाए होते हैं चेहरे पर लगाने वाली, वो निंगर मैम के लिए लेके आते हैं। निंगर मैडम को देकर कहते हैं कि ये दवाई का रिस्पॉन्स बहुत ही अच्छा मिला है शहर में, इसलिए मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, आप लगाइए, इससे स्किन बहुत ही ज़्यादा गोरी प्यारी और क्यूट हो जाएगी। तो इस पर जो निंगर होती है वो जो दवाई देख के बहुत ज़्यादा खुश होती है, कहती है ये तो दवाई बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, सुगंध भी बहुत अच्छा है। तो उनके भाई बताते हैं कि पर ये दवाई तुम हमारे लिए क्यों लेकर आए हो? तो जो डॉक्टर सिफू होते हैं वो कहते हैं कि दरअसल मैं आपका बहुत ही ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ और मुझे अच्छे मुझे अच्छे से पता है कि आप बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं और मैं इस कैसर में वापस आना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मैं जब आऊँ तो मैं आपको और मैडम को सर्व करूँ, मैं इसके अलावा किसी और को सर्व करना नहीं चाहता क्योंकि आप दोनों बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। इस पर उनका जो भाई होता है वो कहता है मैं समझ नहीं पा रहा हूँ मैंने तुम्हारी कब हेल्प की है कि तुम ऐसे ही बातें कर रहे हो। तो जो डॉक्टर सिफू होते हैं वो बताते हैं कि दरअसल मैं कैसर में आना चाहता हूँ और मैं आपकी सेवा करना चाहता हूँ और आपके बहन की। यहाँ पे वो बताता है कि सिर्फ मैं ही नहीं, मेरा एक साथी डॉक्टर है जिसका नाम डॉक्टर तियान है, उसने ये दवाई बनाई है और हम चाहते हैं कि हम दोनों मिलकर इस कैसर में आए। तो ये जो दो दवाई है आप ले जाके मैडम जी को दे दीजिए और उनसे हमारी सिफारिश कर दीजिए ताकि हमें इस कैसर में वापस बुला लिया जाए। डॉक्टर सिफू की ये बातें सुन के जो उनके भाई होते हैं उनको एक आइडिया आता है। वो कहते हैं कि डॉक्टर तियान, डॉक्टर तियान का नाम सुन के उन्हें सब कुछ आइडिया दिमाग में घूम जाता है। वो कहते हैं ठीक है आप चिंता मत कीजिए, मैं जल्दी मैडम जी से जाके बातें कर लूँगा आप दोनों के बारे में, अब आप यहाँ पे जा सकते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि निंगर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होती है सारी बातें सुन के और जो डॉक्टर सिफू होते हैं बहुत ज़्यादा खुश होते हैं कि चलो अब हमारे लिए जल्दी सिफारिश होने वाली है। आगे हम देखते हैं कि जनरल जी के छोटे भाई डॉक्टर तियान से मिलने आए होते हैं और उससे कहते हैं कि तुम चिंता मत करो, मैं जल्दी ही तुम्हें अपने साथ ले चलूँगा अपने मेंशन में। जहाँ पे जो जन, जो डॉक्टर तियान होती है वो बताती है कि आप माफ़ कीजिए, मैं आपके साथ नहीं जाना चाहता, मुझे अच्छे से पता है कि मुझे जनरल जी वापस आज नहीं तो कल ज़रूर बुला लेंगे और मैं दोबारा से जनरल जी के कैसर में ही जाना चाहूँगी, मैं दोबारा कहीं और नहीं जाना चाहूँगी। तो यहाँ पे जो उनके छोटे भाई होते हैं वो कहते हैं कि देखो मेरा जो भाई है ना वो बचपन से ही सैनिकों के बीच में काम कर रहा था, तो उसके दिल में कुछ ऐसा फीलिंग नहीं बचा हुआ है कि वो किसी के लिए फील कर सके, तो तुम उसकी चिंता बिल्कुल भी मत करो, उसके बारे में सोचना छोड़ दो, वो तुम्हारी चिंता नहीं करेगा, वो तुम्हारे पीछे नहीं आएगा।
तो यहाँ पे डॉक्टर तियान कहती है कि आपको ऐसी बातें नहीं करना चाहिए क्योंकि आपके भाई जो है वो एक जर्नल है और उन्होंने इस पदवी को पाने के लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत की होगी, बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्क किया होगा। तो आपको अपने भाई के बारे में ऐसी बोलने की कोई भी ज़रूरत नहीं है और मुझे अच्छे से पता है, जनरल जी पर पूरा विश्वास है कि वो मुझे आज नहीं तो कल ज़रूर बुला लेंगे और आप मुझसे बार बार यहाँ पे मिलने मत आया कीजिए, वरना लोगों को कोई ना कोई गलत फहमी हो जाएगी। इसलिए मैं नहीं चाहती कि कोई भी गलत फहमी फैले किसी के बीच में। तो यहाँ पे जनरल जी के छोटे भाई उन्हें मनाने की कोशिश कर रहे होते हैं डॉक्टर तियान को, और डॉक्टर तियान मानने को बिल्कुल भी तैयार नहीं होते हैं। और यहीं पे हमारा आज का एपिसोड खत्म हो जाता है। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। Tata, bye bye, take care, good night. Channel को सब्सक्राइब करके जाना, ओके।